Hello everyone, you are watching Reviving India and this is the sixth tutorial of data science. So आज हम देखेंगे pandas with Excel. So आज हम देखने वाले हैं किस तरीके से Excel जो हमारा डेटा होता है उसको हम डेटा फ्रेम में रीड कैसे करेंगे और रीड करने के बाद किस तरीके से फिर से हम Excel में कन्वर्ट कर देंगे। सो इस तरीके से आज हम देखने वाले हैं। सो let's say सबसे पहले देखते हैं रीडिंग एक्सेल। सो इसके लिए हमारे पास डेटा फ्रेम में जो फंक्शंस है वो है read underscore Excel. So let's say मैं यहाँ पे एक छोटा सा आपके देखने के लिए एक एक्सेल बनाता हूँ जिसमें let's say name, roll number and marks. So इस तरीके से कुछ हमारे पास डेटा है। तो उसको हमें डेटा फ्रेम में रीड करने के लिए यहाँ पर हमारा फंक्शन है that is read Excel. सबसे पहले हम यहाँ पे करेंगे import pandas as pd, then एक वेरिएबल लेंगे that is df, then pd read excel and then data.xls जो हमारा एक्सटेंशन है। तो ये अगर आपका सेम डायरेक्टरी में है तो इस तरीके से आप लिख सकते हो। Let's say अगर आपका जो फाइल है एक्सेल फाइल है वो हमारे डिफरेंट डायरेक्टरी में है तो वहाँ पर आपको फुल पाथ देना पड़ेगा, उसके बाद स्लैश के बाद फाइल नेम देना पड़ेगा, उसके बाद कॉमा करके let's say आपको पता है जब भी हम एक्सेल ओपन करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे एक शीट बना होता है, शीट 1, शीट 2, शीट 3। तो कॉमा करके आपको शीट 1 लेट से है तो यहाँ पे आपको शीट प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तो ये हमारा डिफॉल्ट पैरामीटर है जिस तरीके से आप किसी भी एक्सेल को आप हमारे pandas डेटा फ्रेम में रीड कर सकते हो। उस तरीके से बाद आप df.head करके देख सकते हो। इस तरीके से आपको 5 रोज हमारी दिख जाएगी। उसके बाद let's say अगर आप चाहते हो कि एक्सेल को हमने डेटा फ्रेम में ले लिया, let's say ये पर्टिकुलर कॉलम है, नेम है, रोल नंबर है और मार्क्स है। तो let's say assume करते हैं मार्क्स में किसी के 0 होंगे, किसी के 1 होंगे, किसी के 99 होंगे, किसी के 100 होंगे। सो let's say अगर मैं 0 और 1 को let's say मैं अज्यूम करता हूँ ट्रू और फॉल्स देना चाहता हूँ, तो यहाँ पर इसका मतलब ये हुआ कि इस पर्टिकुलर कॉलम में मुझे कोई प्रोसेसिंग करनी है, यानी कि इसका मतलब कोई ना कोई मुझे फंक्शन बनाना पड़ेगा और फंक्शन बना के इस पर्टिकुलर कॉलम पे अप्लाई करना पड़ेगा। तो उसके लिए अगर मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा तो मैं एक फंक्शन लिखूंगा। Let's say मैं एक फंक्शन लिखता हूँ convert TF, that is true false. उसके बाद मैं एक पैरामीटर देता हूँ सेल, और if cell is equal to is equal to 0 then return false। So मान लीजिए इस तरीके से मैं देता हूँ, यहाँ पे रिटर्न सेल कर देता हूँ। सो आप देख सकते हैं कि ये हमारा फंक्शन है। तो इसको क्या करेंगे, जब भी हम डेटा फ्रेम में हम यहाँ पर रीड एक्सेल कर रहे हैं, सबसे पहले तो हम अपना डेटा पास करेंगे, उसके बाद हम शीट नेम पास करेंगे, और सबके बाद यहाँ पर हमारा जो पैरामीटर है वो है कन्वर्टर्स, उसमें हम डिक्शनरी पास करेंगे। डिक्शनरी का मतलब है कि हमें पर्टिकुलर कॉलम पे करना है, तो डिक्शनरी में हम सबसे पहले की पास करेंगे as a column name and colon करके बाद उसके बाद हम फंक्शन का नाम पास कर देंगे convert_t_f। सो इस तरीके से आप n number of column pass कर सकते हो और हर एक कॉलम पे अगर आपको कोई प्रोसेसिंग करानी है या फंक्शन को कॉल करना है, आप उस फंक्शन का नाम लिख सकते हो। सो इस तरीके से हमारा कुछ ये रीड एक्सेल है। अब हम चलते हैं कि डेटा फ्रेम में हमने रीड कर लिया है, अब इसको बैक टू एक्सेल कैसे करेंगे, let's go. सो अब हम देखते हैं राइट टू एक्सेल। तो राइट टू एक्सेल का मतलब यहाँ पर है कि हमारे डेटा फ्रेम को हम एक्सेल में राइट कर रहे हैं। सो इस तरीके से हमारे पास जो फंक्शन है that is to_excel। सो इस तरीके से मान लीजिए कि डेटा फ्रेम में हमारे पास वैल्यूज थे जब हमने एक्सेल को रीड किया था डेटा फ्रेम में, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं df is equal to pd dot to Excel। तो सबसे पहला पैरामीटर जो हमारा आएगा वो हमारा आएगा शीट का नाम आएगा, लेट से फाइल नेम आएगा data1.xls। तो यहाँ पर एक्सटेंशन देना ध्यान से ना भूलें, क्योंकि अगर आप एक्सटेंशन चेंज करते हैं तो वो फाइल का जो फॉर्मेट है वो चेंज हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको शीट देना होगा, sheet underscore name is equal to sheet 1। So आप इस तरीके से ये हमारा सिंपल सा सिंटेक्स है। तो जो भी आप डेटा फ्रेम कर रहे हो उसको एक्सेल में राइट करना है, तो ये हमारा डेटा फाइल का नेम हो गया और हमारा शीट का नेम होगा। जो भी डेटा होगा एज it is हमारे एक्सेल में आ जाएगा और आपकी जो करंट डायरेक्टरी है वहां पर जाके सेव हो जाएगी जहां पर आपका ये प्रोग्राम होगा। लेट से अज्यूम कर सकता हूँ कि यहाँ पर अगर लेट से आपको ऑफसेट रोज एंड कॉलम्स करना है, कि लेट से अगर मैं यहाँ पर एक्सेल मानता हूँ तो यहाँ पर एक्सेल स्टार्ट होता है, लेट से आपको यहाँ पे ना करके एक्सेल रो नंबर 4 से स्टार्ट कर रहा हूँ, कॉलम नंबर 1 से स्टार्ट करना है और यहाँ पर इस तरीके से आपको डेटा रिप्रेजेंट करना है। तो उसके लिए यहाँ पर हमारे पास पैरामीटर है that is start row is equal to 4 and start column is equal to 1. So इस तरीके से अगर आप 4 और 1 देते हैं तो वहाँ पे वो डेटा जो है डेटा 1 और शीट 1 में वहाँ पर जाके राइट कर देगा। सो इस तरीके से आप यहाँ पर ऑफसेट भी कर सकते हो। लेट से अगर आपके डेटा फ्रेम में इंडेक्स है तो उस तरीके से आप index is equal to false कर दें, तो आपका क्या होगा, डेटा फ्रेम में जो इंडेक्स है वो जब आप एक्सेल में राइट कर रहे होंगे तो वो इंडेक्स हट जाएगा। सो इस तरीके से हमारा राइट टू एक्सेल है। तो एक हमारे पास पॉइंट और है कि लेट से आपके पास डेटा फ्रेम एक ना हो के multiple data frame, that is df1, df2, df3 and so on. So इस तरीके से मान लीजिए कि आपके पास ये मल्टीपल डेटा फ्रेम्स हैं और आपको सेम एक्सेल में जिसमें आपकी मल्टीपल शीट्स होती हैं, अगर आपको उनमें राइट करना है कि यार डेटा फ्रेम शीट 1 में जाए, डेटा फ्रेम शीट 2 में जाए, डेटा फ्रेम शीट 3 में जाए, इस तरीके से हमारा कुछ फाइल फॉर्मेटिंग हो जाए, तो इसके लिए हमारे पास है एक्सेल राइटर। ये हमारा एक फंक्शन है pandas का। तो बेसिकली एक्सेल राइटर में हम क्या करते हैं, हम जो फाइल का नाम लिखते हैं जिस जो भी हम एक्सेल बनाना चाहते हैं और उसको हम राइट मोड में ओपन करते हैं। तो राइट मोड में ओपन करने के बाद हम क्या करेंगे, सेम हम यहाँ पे टू एक्सेल यूज करेंगे, that is df1, यहाँ पर हम df1 लेंगे, df1 to Excel, और यहाँ पे हम पास करेंगे that is w, and then we have pass करेंगे sheet name is equal to sheet 1। उसी तरीके से df2 dot to Excel and then w, then sheet name is equal to sheet 2। So इस तरीके से आपके पास आप फॉर लूप लगा के जितने भी आप जब तक हमारा आपका डेटा फ्रेम चलता रहेगा उस तरीके से आप ये परफॉर्म कर सकते हो। अलग अलग डेटा फ्रेम को सेम एक्सेल में अलग अलग शीट में आप राइट कर सकते हो। सो इस तरीके से हमारा राइट टू एक्सेल था। तो इस तरीके से हम बेसिकली एक्सेल पे हम pandas के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं, एज वेल एज राइट कर सकते हैं। तो अगर आपको कोई भी डाउट आता है प्लीज़ हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। Please like and share the video and subscribe our channel. Thank you.